वेलकम बैक, चैप्टर टू के हम बात करें थे, उसका टॉपिक आज का जो है वो 2.4 है, बोक्सिंग एंड अन्बोक्सिंग अब बोक्सिंग एंड अन्बोक्सिंग होता क्या है? सबसे पहले इसकी डेफिनेशन है, आटो बोक्सिंग भी इसको कहा जाता है जो के रेप्टर क्लास के तोर पहले हमारे पास मुझूद हूँ, तो उनको क्या कहेंगे आटो बोक्सिंग गएंगे अब primitive value कौन सी होती है primitive data types हमने पड़ी हुई है जिसमें int था जिसमें boolean था हमारे पास double है ठीक है तो वो 8 primitive values हमारे पास जो है उनको अगर मैं उनके objects में जो के rapper classes की form में मजूद है मैं change कर दूँ तो उसको हम क्या कहेंगे ये auto boxing या boxing है अब ये rapper classes कौन सी होती है rapper classes same जो primitive data type है वो ही होती है लेकिन उनके सामने हमें क्या मिलता है जैसे ये हमारे पास boolean है तो इसकी rapper class क्या है same boolean है लेकिन b इसमें बढ़ा है और इसमें byte है तो ये उसकी rapper class बढ़ा जागा तो ये उसकी rapper class बन जागी अब ये class वो class है जो के जावा की library में पढ़ी हुई है ठीक है जो हमें मदद देती है कि objects के तरों किस तरह काम कर सकते है जावा हमें ये अलोग करता है कि हम क्या करते है classes के साथ काम करते है अब object oriented programming चुके subject का नाम भी है तो जब तक हम object बनाएंगे नहीं तब तक हम उस पर काम नहीं कर सकेंगे object क्या होता है ये भी हम आगे जाके देखते है इसमें होगा क्या integer जैसे ये integer के class है और ये एक rapper class है क्योंकि आई इसमें बढ़ा है और अगर ये int होता है simple int ठीक है छोटे i के साथ तो ये हमारे पास एक primitive value होती primitive data type होती तो ये एक integer चुके पूरा लिखा है और बड़े i के साथ है तो ये एक rapper class है अब rapper class जब भी बनती है उसका कोई ना कोई object create होता है ये बात आपने याद रखनी है और object जब create होता है तो हमेशा वो new के keyword से होता है ठीक है जैसे कि ये new का keyword है और उसका एक object create हो रहा है जिसको obj variable के नाम से मैंने नाम दिया है तो ये एक object create हो रहा है new के keyword से और ये integer की rapper class है और इसके अंदर क्या storage है 10 यानि कि ये 10 की value किसमें store हो रही है इस object के अंदर obj में ठीक है अब यहाँ पर अगर आप इसको देखे तो ये integer x is equal to 10 है इसका मतलब क्या है कि इस x के अंदर ये 10 की value store हो रही है अब ये हो क्या रहा है ये same काम वही हो रहा है जो उपर हो रहा है यानि कि इधर भी ये हो रहा है कि obj object के अंदर 10 की value store हो रही है इधर ये क्या कर रहा है x में 10 store कर रहा है जो के integer class के साथ हमने लिखा हुआ है और ये integer हमारे पास wrapper class है ठीक है तो इसका मतलब है ये automatically यहाँ पे new के keyword के साथ इसको join करके integer को तो वो 10 को x में store कर रहा है तो इसको autoboxing कहते है यानि कि automatically Java के compiler को पता चल गया है कि ये क्या करना चाहरे है wrapper class के साथ एक new object create करना चाहरे है और उसमें 10 store करना चाहरे है तो इस वज़े से इसको autoboxing भी कहते है unboxing क्या होता है converting an object of wrapper class wrapper type to its corresponding primitive value यानि कि इसको उल्ट होगा अगर हम क्या करें wrapper class को primitive data type में change कर दें तो वो हमारे पास क्या बनेगा unboxing कहलाएगा जैसे कि ये diagram है अगर मैं इसको यानि कि हमारे पास जैसे double है double को मैं change कर दूँ इधर तो ये हमारे पास unboxing कहलाएगा float को मैं छोटे float में change कर दूँ ठीक है तो ये हमारे पास क्या होगा जी unboxing होगा ये उसके alt है for example conversion of integer to int यानि integer की wrapper class है उसको मैं int में ले हूँ तो वो हमारे पास unboxing होगा अब ये उसकी primitive data type है जो 8 हमने अब तक पढ़ी है ठीक है और अगर मैं primitive values को मैं change कर दूँ wrapper class में तो वो क्या कहलाएगा auto boxing और अगर मैं wrapper classes को सब को change कर दूँ किस में जी primitive value में तो वो हमारे पास क्या कहलाएगा unboxing अब objects क्या होते है object की हमने बात की थी object basically consist किस पे करते है तीन चीज़ों पर state उसका behavior और उसकी identity state क्या होती है object की it is represented by attributes of an object attributes यो होते हैं उस subject के उसको हम क्या करते हैं उसके state कहते है it is although reflect the property of an object object की क्या property है वो उसके क्या होंगे state इसकी example हम देखते हैं आगे जाके अब for example यहाँ पर उसका behavior है तो behavior क्या होगा it represented by method of an object behavior जो भी होगा वो उसका method को represent करेगा यह इसके function को करेगा अब method क्या होता है यह हमने last lecture में देखा था ठीक है तो last lecture उससे previous lecture में जब हम मैं बात कर रहे थे तो उसमें हमने देखा था कि methods किस तरह चलते हैं या constructive किस तरह चलते हैं तो behavior जो भी किसी चीज़ का होगा तो उसको हम क्या कहेंगे method as a method consider करेंगे it also reflects the response of an object object का response क्या होगा वो भी हमें यही बताएगा with other objects दूसरे object के साथ किस तरह वो link करेगा यह behavior से पता चलेगा क्योंकि यह उसका method होगा अब जब हमने class की बात की थी तो मैंने आपको बताया था क्लास के अंदर हमने instance variable पड़े थे हमने local variable पड़े थे ठीक है और हमने static variable पड़े थे जो local variable होते हैं वो just class के method के अंदर होते हैं तो उस method की बात की जा रही है instance variable जो होते हैं जो class के बात define होते हैं और method के बाहर होते हैं ठीक है और static variable भी उधर ही होते हैं लेकिन उनके साथ static का keyword आ जाता है identity क्या है जी उसके शनाक्त it gives a unique name to an object उस object का unique name क्या है and enable one object to interact with other object ठीक है दूसरे object के साथ किस तरह interact करना है अब यह उसकी example for example identity क्या है name of dog dog एक object है dog का जो name होगा वो उसकी identity होगी उसके state और उसके attributes क्यों से हैं जी जैसे उसका color है उसकी age जाए उसके breed है ठीक है उसकी यानि के नसल कोन सी है उसकी उमर कितनी है उसका color कोन सा है तो यह उसके attributes है behavior उसका क्या होगा उसके methods होगे dog is a barking, dog is sleeping dog is a eating तो eating, sleeping या barking उसके method होंग ठीक है यह उसकी एक्जेम्पल है रैपर क्लास की definition एक दफा मैं आपको बता देता हूं रैपर क्लास is a class whose object wraps और contain a primitive data value यानि के उसके objects के अंदर कौन सी value पढ़ी होती है जी primitive data values पढ़ी होती है और example कौन कौन सी है boolean है character है integer है double है white, float, short and long तो यह हमारे पास सारे के सारे क्या हैं जी रैपर क्लास हैं so next lecture में इंशाला मुलगात होगी तब तक के लिए अलाफिस आज हमने जो topic cover किया है यह हमारा chapter number two जो है वो cover हो चुक है यानि कि जिसका नाम था variables and operators ठीक है जी तब तक के लिए जो है अलाफिस